थाली भर के मैंने बनाए हैं ताज़ा नारियल के लड्डू। आप देखिए बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट सॉफ्ट बने हैं और टेस्टी तो इतने ज़्यादा बने हैं कि आप नारियल के बुरादे के लड्डू इसके आगे खाना भूल जाएंगे, क्योंकि ज़्यादातर आप लोग नारियल के बुरादे से नारियल के लड्डू बनाकर खाते हैं, लेकिन जब असली नारियल के ये लड्डू आप बनाकर खाएंगे ना तो बस खाते ही रह जाएंगे। और मैं आपको इसे बनाने का ऐसा तरीका बताऊंगी जिसमें आपको इसमें ना तो एक बूंद भी घी डालना पड़ेगा, ना चाशनी बनानी पड़ेगी, ना मावा पड़ेगा इसमें, और ना ही कंडेंस मिल्क हम इसमें डालेंगे। तो त्योहारों के मौसम में आप कुछ और बनाए ना बनाए, लेकिन ये ताज़ा नारियल के लड्डू एक बार ज़रूर से बनाइए। तो चलिए मैं जल्दी से आपको इसकी रेसिपी बता देती हूँ, पर सबसे पहले हेलो एवरीवन, eatyammiecious पर आपका स्वागत है। तो इसके लिए हम सबसे पहले लेंगे नारियल। तो जैसा कि मैंने पहले ही आपको बताया है कि मैं ताज़ा नारियल से ही आपको ये लड्डू बनाना बताऊंगी, नारियल के बुरादे से नहीं। तो मैंने दो नारियल को तोड़कर निकाल कर उसके छिलकों को साफ़ करके इस तरह से छोटे टुकड़ों में कट करके लिया है। नारियल का ब्राउन वाला छिलका भी हमें पील करके निकाल देना है ताकि एकदम सफ़ेद सफ़ेद हमारे लड्डू बन करके तैयार हो। अब मैंने यहाँ पर दो नारियल लिए हैं, वज़न में ये टुकड़े पूरे सवा चार सौ ग्राम हैं, तो इतने में हमारे एक किलो जितने ताज़ा नारियल के लड्डू आराम से बन जाएंगे। अब छोटे-छोटे टुकड़े हमने कर लिए हैं इसके। फिर हम क्या करेंगे, आधा आधा कप करके इसमें दूध डालेंगे। दूध से एक तो इसको पीसने में भी आसानी हो जाएगी और टेस्ट भी इसका फिर बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। तो आधा कप दूध मैंने इसमें डाल दिया है। इसको अब हम मिक्सी में डालकर अच्छे से पीसेंगे और फिर आगे और ज़रूरत होगी तो और दूध इसमें हम डाल देंगे। तो आप देखिए नारियल को हमें अच्छे से पीसना है, इसमें बिल्कुल भी टुकड़े नहीं होने चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा ये बारीक हो जाना चाहिए। मैंने इसमें तकरीबन सवा कप दूध ऐड किया है। वैसे आप चाहें तो दूध की जगह पर पानी भी डाल सकते हैं, लेकिन दूध पकने के बाद इसमें मावा जैसा टेस्ट लाएगा, तो दूध का ही इस्तेमाल करें। और नारियल भी जितना मीठा होगा उतने ही ज़्यादा टेस्टी आपके ये लड्डू बन कर के तैयार होंगे। तो अच्छा मीठा नारियल ही आप यहाँ पर लड्डू बनाने के लिए इस्तेमाल करें। तो ये हमने अच्छे से इसको पीस लिया है। चलिए अब आगे इसका हमें क्या करना है वो देखते हैं। तो अब कढ़ाई में हमें कुछ नहीं डालना है, सीधा ये पिसा हुआ नारियल का पेस्ट हम डाल देंगे। गैस के आंच को स्लो पर रखेंगे और अच्छे से इसे मिला करके इसको हम पकाएंगे। पहले हमें इसे इतना पकाना है कि जो दूध इसको पीसने के लिए हमने डाला है वो थोड़ा ड्राई हो जाए। आप देखिए यहाँ पर अभी जब मैं इसको चम्मच से दबा रही हूँ तो बहुत ज़्यादा इसमें दूध निकल रहा है। एक तो ये नॉर्मल काउ मिल्क भी है और इसी के साथ साथ ताज़ा नारियल में भी जूस होता है जो कि दूध का जैसा ही दिखता है, तो वो भी है। तो अभी हमें इसको थोड़ी देर के लिए पकाना है और लगातार चलाते रहना है, इस बात का ध्यान रखिए। और गैस के आंच को तेज़ नहीं करना है, स्लो पर ही इसे पकाना है।
तो ये आप देखिए, मैंने इसको थोड़ी देर के लिए पका लिया है, कलर चेंज नहीं हुआ है और हमें करना भी नहीं है। अब इसमें क्या करते हैं कि थोड़ी-थोड़ी करके चीनी डालते जाते हैं ताकि वो भी इसमें अच्छे से पकती जाएगी। तो मैंने इसमें एक कप चीनी ऐड की है। इतने नारियल के लिए एक कप चीनी बिल्कुल बराबर रहती है। जो Laddu बने हैं वो एकदम परफेक्ट मीठे बने हैं, लेकिन आप चाहें तो इसको टेस्ट करके चीनी कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। चीनी डालकर हमें इसको मिलाना है। पहले थोड़ी चीनी डालेंगे, फिर मिलाएंगे, फिर और चीनी डालेंगे और फिर मिलाएंगे। इससे जो चीनी होगी वो इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएगी। तो ये आप देखिए, चीनी डालने के बाद हमें इसको फिर से पकाना है। वैसे इनको पकाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, चीनी ज़्यादा इसमें पानी नहीं छोड़ेगी अगर आप उसको सही टाइम पर ऐड करेंगे तो। तो यहाँ पर नारियल जो है वो अच्छे से इसमें पक गया है। आप देख सकते हैं कलर इसका ऐसा लग रहा है कि एक थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट टाइप का। तो यहाँ पर मैंने इसको टेस्ट किया है, अच्छे से ये पक गया है। अब हमें इसमें मावा डालना तो है नहीं, लेकिन मावे वाला स्वाद भी चाहिए। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे मिल्क पाउडर। तो मैंने ये एक कप मिल्क पाउडर लिया है, इसे डाल देंगे, अच्छे से इसको मिला लेंगे। इसे बनाना इतना आसान है जैसे बस आपको सारी चीज़ों को मिला कर के बस गाढ़ा होने तक ही पकाना है। फ्लेवर के लिए मैं इसमें कुछ नहीं डालने वाली हूँ क्योंकि मुझे बस इसमें नारियल का ही स्वाद चाहिए। कभी आपने नोटिस किया हो तो हलवाई भी बाज़ार की मिठाइयों में कभी भी इलायची का पाउडर नहीं डालते हैं। तो यहाँ पर मैं इस नारियल के स्वाद को बिल्कुल भी नहीं दबाने वाली हूँ। और यहाँ पर मिश्रण आप देखिए बहुत अच्छे से पक गया है। इसे दबाने पर इसमें से अब बिल्कुल भी दूध नहीं निकल रहा है और आप देख सकते हैं गीलापन भी नहीं है। तो कुछ इसी तरह से हमें इसे गाढ़ा करके लेना है। तो बस अब गैस की आंच को बंद करेंगे और इस पूरे मिश्रण को निकाल करके ठंडा करेंगे। तो इसको हमें अच्छे से फैला देना है बर्तन में ताकि ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा। तो मैं ये जो आपको ताज़ा नारियल के Laddu बनाने की रेसिपी बता रही हूँ, आपको अगर पसंद आए ना तो लाइक करना आप बिल्कुल भी ना भूलें और सभी के साथ इसे शेयर करें ताकि त्योहारों के इस मौसम में वो भी ऐसे ही ये Laddu बनाकर खा सके और अगर आप उनके घर मेहमान बनकर जाए तो आपको भी यही Laddu वहाँ पर खाने को मिल जाए। तो यहाँ पर मैंने ये पूरा मिश्रण निकाल लिया है। अब हम इसे अच्छे से ठंडा होने देंगे। अगर आपको ज़्यादा जल्दी हो तो आप इसे पंखे की हवा में रख कर ठंडा कर सकते हैं या फिर थोड़ी देर के लिए फ्रिज में भी रख सकते हैं। मैंने इसे अच्छे से ठंडा कर लिया है। अब बस हाथों पर हल्का सा घी लगा लेंगे जिससे कि ये हाथों पर ज़्यादा चिपकेंगे नहीं। और फिर लेंगे एक छोटा सा मेजरिंग कप ताकि हर Laddu हमारा एक बराबर साइज में बनकर तैयार होगा। तो आप देखिए इस तरह से मैंने इसमें मिश्रण को भर लिया है। अब बस हाथों में लेकर के इसको हम अच्छे से गोल गोल बना लेंगे और बहुत आसानी से हमारे ये नरम नरम से ताज़ा नारियल के Laddu बनकर के तैयार हो जाएंगे।
तो आप देखिए ये कुछ इस तरह से मैंने इस Laddu को बना लिया है। अब क्या करेंगे कि सूखा नारियल का बुरादा हम लेंगे, जिसको कि इसके बाहर की तरफ हम हल्का हल्का सा लगा लेंगे, जिससे ये देखने में और ज़्यादा अच्छा लगेगा। आप चाहें तो थोड़ा सा इसके ऊपर आप पिस्ता भी लगा सकते हैं। बस ये मैंने इसको हल्का सा नारियल के बुरादे से लपेट लिया है। थोड़ा सा एक बार और हाथों में इसको ले लेंगे और ये आप देखिए देखने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। मेरा तो खाने का दोबारा से मन होने लगा है। तो बस ये मैंने इसको प्लेट पर रख लिया है। अब ऐसे ही दोबारा से हम और मिश्रण लेंगे इसी कप में और बाकी के सभी Laddu हम ऐसे ही बना लेंगे। तो ये देखिए आप, बहुत अच्छे से हमारे सारे Laddu बनकर के तैयार है। थाली भर के ये Laddu बनकर तैयार हुए हैं। वज़न में अगर देखेंगे तो एक किलो के आसपास है। अब हम क्या करेंगे कि थोड़ी देर इन्हें ऐसे ही रहने देंगे, हवा में रख देंगे ताकि ये थोड़े से सेट हो जाएंगे और फिर इसको हम सर्व करेंगे। इन लड्डुओं को अगर आप चाहें तो अपने मेहमानों को गिफ्ट में भी दे सकते हैं। और अब मैं आपको एक Laddu को तोड़कर दिखाती हूँ। ताज़ा नारियल के ये Laddu बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनते हैं, आप देखिए, और खाने में मैं सच बता रही हूँ आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे जब आप एक बार इसको ऐसे बनाकर खाएंगे। चाहे भले ही इसमें ना हमने घी डाला हो ना मावा डाला हो, लेकिन टेस्ट इसका ऐसा आएगा कि मावे वाली मिठाइयाँ भी आपको फीकी लगने लगेगी। तो एक बार मेरे तरीके से ताज़ा नारियल के Laddu बनाकर ज़रूर खाना। अगर पसंद आए तो हमारे चैनल eatyammiecious को लाइक करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो अब ये आपको ताज़ा नारियल के Laddu की इतनी टेस्टी और आसान रेसिपी बताने के बाद अब हम नेक्स्ट रेसिपी के साथ जल्द ही मिलते हैं। Till then enjoy this tasty tasty ताज़ा nariyal ke laddu and thanks for watching eatyammiecious.